श्री कृष्ण ने जो है अपने मन को बहुत ज्यादा ही कठोर कर लिया। छोटी छोटी बूंदों को बरसाकर सूखे हुए सरोवरों को तुम भर देते हो। अपने देवर से कह रही है कि सदगुरु जो है मेरे मन रूपी दर्पण में श्री कृष्ण को दिखा दिया। श्री कृष्ण जो है मुझसे मुझे जो है वचन दिया था, लेकिन आज तक वो आए नहीं। उन्होंने अपने मन को कठोर कर लिया है। ये सारी बातें जो है मीरा अपनी सखी से कर रही है। प्रणाम, मैं रिहाना एस, अति उत्तम Vidhyaashram की HINDI प्रवक्ता। मेरे थर्ड Semester के B.CA के जितने भी विद्यार्थी हैं, आप सबका मेरी कक्षा में स्वागत है। मेरे प्रिय विद्यार्थियों, आज मैं आपको जो आपके लिए इस Semester काव्य परासर है उसके अंतर्गत जो MEERA KI PADAVALI है उसी के बारे में जानकारी दूंगी। पहले हम मीराबाई के बारे में संक्षिप्त में जानकारी प्राप्त करेंगे। कृष्ण की भक्त मीराबाई का जो जन्म है वो राजस्थान में मेड़ता के पास जो कुड़की नामक स्थान में 1504 ईस्वी में 1504 में इनका जन्म हुआ। इनके पिता जोधपुर के महाराज राव रतन सिंह थे। इनका विवाह 13 साल की उम्र में उदयपुर के राजकुमार भोजराज से हुआ था। इनकी रचनाएं जो हैं वो इस प्रकार हैं। गीत गोविंद की टीका, नरसी जीरो माहेरो, राग गोविंद सोरड संग्रह, MEERA KI PADAVALI आदि। इनकी जो मृत्यु है वो 1563 में हुई थी। 1563 में इनकी मृत्यु हुई थी। जो आपके लिए पद्य है मीरा का पदावली, उसका पहला पैराग्राफ इस प्रकार है। मेहा बरसाओ करे रे, आज तो रमियो मेरे घर रे। नान्ही नान्ही बूंद मेघ घन बरसे, सूखे सरवर भर रे। बहुत दिना पे पीतम पायो, विचरन को मोही डर रे। मीरा कही अति नेह जुड़ायो, मैं लियो पुरबलो वर रे। यहाँ पर देखिए, मेह का मतलब है मेघ, बरसाओ यानी बरसता रहे। फिर रमियों का मतलब है प्रियतम, नान्ही नान्ही का मतलब है छोटी छोटी बूंदें। फिर यहाँ पर देखिए, सूखे सरवर, जो सूखे हुए सरवर है, सरोवर है, उसके बारे में यहाँ पर बात हो रही है। बहुत दिन पे, बहुत दिनों के बाद, और पीतम का मतलब है प्रियतम। फिर यहाँ पर वर का मतलब है पूर्व जन्म का वर। मीराबाई इस पदावली में कह रही है कि मीरा ने यहाँ पर प्रकृति के उद्दीपक रूप का वर्णन किया। उद्दीपक रूप का वर्णन यानी उत्तेजक, उत्तेजन, जो प्रकृति का उत्तेज उसका वर्णन यहाँ पर कर रही है। फिर वह कहती है कि यहाँ पर अपने, वो अपने ही ख्यालों का चित्रण भी यहाँ पर कर रही है। एक तो प्रकृति के उत्तेजक, उत्तेजन रूप का वर्णन करते हुए अपने ख्यालों का चित्रण यहाँ पर मीरा ने किया। मीराबाई कह रही है कि अब बादल जो बरस रहे हैं उसका मुझे डर नहीं है, क्योंकि मेरा प्रियतम, यहाँ पर प्रियतम श्री कृष्ण को वो संबोधित कर रही है, मेरा प्रियतम जो है घर में है। मेघों से वो कहती है कि तुम नन्ही नन्ही बूंदे बरसाकर सूखे सरोवर को भर देते हो। छोटी छोटी बूंदों को बरसाकर सूखे हुए सरोवरों को तुम भर देते हो। मुझे ये सब देखने का वक्त नहीं है। जो बादल बरस रहे हैं, सूखे सरोवर जिसके पानी से भर रहे हैं, ये प्राकृतिक दृश्य जो है देखने का समय मेरे पास नहीं है। इस तरह से क्या है मीराबाई कहती है। फिर वो कहती है कि बहुत दिनों के बाद प्रियतम को मैं पा सकी हूं। बहुत दिनों के बाद प्रियतम को मैंने पा लिया है, पा सकी हूं। फिर वो आगे कहती है मुझे उससे बिछड़ने का मैंने उससे प्रेम का गहरा नाता जोड़ लिया, मैंने अपने पूर्व जन्म के वर को पा लिया।
डर है।
फिर वो कहती है कि मुझे यानी मेरे प्रियतम से बिछड़ने का क्योंकि मैंने उसे पा लिया और मेरे पूर्व जन्म का जो वर है उसे मैंने पा लिया, इसलिए उससे बिछड़ने का इस तरह से इस पद्य में यानी इस पदावली में वो कह रही है।
डर है, मुझे डर है।
मीराबाई यहाँ पर प्रकृति के उत्तेज रूप का वर्णन करते हुए अपने ख्यालों में जो है वो इसका चित्रण किया। वो कहती है कि अब मुझे बादल जो है वो बरसने का डर नहीं है, क्योंकि मेरे प्रियतम मेरे घर में है। फिर वो कहती है कि नन्ही नन्ही बूंदों से तुम सरोवर को भर सकते हो, इसे देखने का समय भी मेरे पास नहीं है।
जो बहुत दिनों से बिछड़े हुए मेरे प्रियतम, बहुत दिनों से जो नहीं मिले थे वो प्रियतम जो है मुझे मिल गए। अब उनसे बिछड़ने का डर भी मुझे नहीं है। मैंने अपने प्रियतम को पा लिया और मुझे उनसे बिछड़ने का डर है। प्रेम का गहरा नाता मैंने जो है उनसे जोड़ लिया। मैंने अपने पूर्व जन्म के वर को चुन लिया। इस तरह से इसमें वो कहती है। जो दूसरा पैराग्राफ है मीराबाई का वो इस प्रकार है। राणा जी अब ना रहूंगी तोरो हटकी, सादा संग मोही प्यारा लागई, लाज गई घूंघट की, पीहर मेड़ता छोड़ा अपना, सूरत निरत दोवो चटकी, सदगुरु मुकर दिखाया घटका, नाचूंगी दे दे चुटकी, महल किला राणा मोहिना चाहिए सारी रेशम पटकी, हुई दीवानी मीरा डोलाई, केस लटा सब छिटकी। यहाँ पर हटकी का अर्थ है रुकी हुई, फिर सादा का अर्थ है साधु। यहाँ पर आगे वो बता रही है सूरत, यानी सूरत का मतलब है याद। फिर घट का अर्थ है देह, शरीर। फिर मोही ना, मुझे नहीं, मोही का मतलब है मुझे, ना का मतलब है नहीं। फिर यहाँ पर छिटकी का मतलब है यहाँ पर बिखरी। इस पद में मीरा ने कृष्ण के प्रति अपनी गहरी आस्था जाहिर की है। मीरा अपने देवर राणा से कह रही है कि अब तुम्हारे रोकने से मैं चुप रहूंगी नहीं, कृष्णा के प्रति मेरा प्रेम खंडित नहीं होगा। राणा, मुझे साधुओं का संग अच्छा लगता है, इसीलिए मैंने नारी सहज लज्जा को भी त्याग दिया है। देखिए मीराबाई यहाँ पर जो है, जो कृष्ण के प्रति जो गहरी आस्था थी उसे यहाँ पर मीरा ने यहाँ पर व्यक्त की है। वो अपने देवर से कहती है कि अब तुम्हारे रोकने से मैं यहाँ पर रुकने वाली नहीं हूं, मैं रुकूंगी नहीं। फिर वो कहती है कि अपने देवर से, कृष्ण के प्रति मेरा प्रेम जो है वो खंडित नहीं होगा, मेरा प्रेम जो है कृष्ण के प्रति जो प्रेम है वो खंडित नहीं होगा।
राणा, मुझे साधुओं का संग जो है मुझे अच्छा लगता है, क्योंकि वो कृष्ण के बारे में बताते हैं। फिर वो कहती है कि इसीलिए मैंने नारी की जो सहज लाज है उसे भी छोड़ दिया। मुझे साधुओं के संग बैठकर बैठना जो है अच्छा लगता है। इस तरह से अपने देवर राणा से जो है मीराबाई कहती है। फिर वो कहती है कि मैंने अपना पीहर मेड़ता छोड़ दिया, मैंने मेड़ता को भी छोड़ दिया है। अब तो मुझे कृष्ण की याद में उमंग में रहने और उसके सामने नाचते रहने का चस्का लग गया है। मैंने मेड़ता भी छोड़ दिया है, जो पीहर है मेरा उस मेड़ता को भी मैंने छोड़ दिया है। मुझे कृष्ण के सामने नाचने का एक चस्का जो है लग गया है। इस तरह से क्या है मीराबाई यहाँ पर कह रही, सदगुरु ने मेरे मन की छाया दर्पण में कृष्ण को दिखला दिया है, अब तो मैं चुटकी बजा बजा कर नाचूंगी राणा। फिर अपने देवर से कह रही है कि सदगुरु जो है मेरे मन रूपी दर्पण में श्री कृष्ण को दिखा दिया है, अब तो मैं चुटकी बजा बजा कर क्या है कृष्ण के प्रेम में मैं नाचूंगी, कृष्ण के प्रेम में मैं नाचूंगी, अभी मैं रुकूंगी नहीं, मैं नाचूंगी। राणा अपने देवर को ये कह रही है, मुझे तुम्हारा महल किला रेशमी कपड़े साड़ी नहीं चाहिए। मीरा कृष्ण की दीवानी है, केश की लटे झिटका कर घूम रही है। कहती है कि जो तुम्हारा महल है, खिला है, रेशमी वस्त्र है, जो भी ऐशो आराम की सारी वस्तुएं जो है मुझे नहीं चाहिए। मैंने अपने केश को बिखरा कर जो है अपने केश की लटे जो है छटका कर क्या है मैं घूम रही हूँ। अपने केश के यानी अपने बालों को जो है छटका कर मैं घूम रही हूँ। मुझे ये जो है महल किला रेशमी कपड़े और कोई भी आभूषण हो या कोई भी जो है राहत का जो भी ऐशो आराम का जो भी वस्तुएं हैं मुझे नहीं चाहिए। इस तरह से राणा से जो है इस पद में अपने देवर राणा से मीराबाई कह रही है। मीरा का जो पद है उसका तीसरा स्टैंजा, तीसरा पैराग्राफ इस प्रकार है।
देखा माई हरिमण काट किया, आवण कहा गया आजूणाया, कर महाणे कोल गया खान पान, सुध बुध बिसराया, काई महाणरो प्राण जिया। थारो कोल विरुद्ध जग थारो, ये काई बिसर गया। मीरा रे प्रभु गिरधर नागर थे विण फटा हिया। यहाँ पर मन कांट किया का मतलब है मन जो है कठोर करना, इसका अर्थ है। फिर आजू, आजू का मतलब है आज तक, ना का मतलब नहीं, आज तक नहीं। फिर यहाँ पर बिसर का मतलब है भूल जाना। फिर विण का मतलब है तुम्हारा। इस स्टैंजा में मीराबाई अपनी सखी से कह रही है कि कृष्ण ने अपने दिल को कठोर कर लिया। श्री कृष्ण ने जो है अपने मन को बहुत ज्यादा ही कठोर कर लिया, वो उदासीन हो गए। वो क्या है, उदासीन हो गए हैं। मुझसे आने का वचन दिया, पहले तो उन्होंने क्या है वचन दिया था आने का, लेकिन आज तक आए नहीं। लेकिन श्री कृष्ण जो है मुझसे, मुझे जो है वचन दिया था, लेकिन आज तक वो आए नहीं। उन्होंने अपने मन को कठोर कर लिया है। ये सारी बातें जो है मीरा अपनी सखी से कर रही है। इस कारण मैं खान पान भूल गई हूँ, इसी के कारण खाना पीना सब कुछ मैं भूल गई हूँ, जो कि श्री कृष्ण ने वादा किया लेकिन अभी तक नहीं आए, वचन दिए अभी तक नहीं आए। इसी कारण मैं अपना सुध-बुध खान पान सब कुछ जो है मैं भूल गई हूँ। मैं, मेरी सुध-बुध जाती रही है। बताती है कि मैं, मेरी जो सुध-बुध है वो भी जा रही है, क्योंकि श्री कृष्ण वचन देकर अभी तक नहीं आए। फिर वो कहते हैं कि पता नहीं अब किस प्रकार मेरे प्राण रहेंगे। बताती है कि किस प्रकार मेरे प्राण अब रहेंगे ये मुझे पता नहीं है। प्रियतम से मीरा की शिकायत है। इस स्टैंजा में श्री कृष्ण के प्रति मीरा की शिकायत है। फिर यहाँ पर वो बताती है कि तुमने अपने वचन को तोड़कर संसार के नियमों को ही तोड़ दिया। श्री कृष्ण को यहाँ पर संबोधित करते हुए कह रही है कि तुमने अपने वचन को तोड़कर पूरे संसार के नियमों को ही तोड़ दिया। तुम कैसे अपने वचन भूल गए हे मेरे प्रभु गिरधर नागर, तुम्हारे बिना मेरा दिल फटा जा रहा है। यहाँ पर फिर वो कहती है कि तुम अपने वचन को कैसे भूल सकते हो, कैसे तुम भूल गए।
तुम्हारे बिना मेरा दिल जो है वो फटा जा रहा है। इस तरह से जो है श्री कृष्ण की शिकायत जो है अपनी सखी से यहाँ पर मीराबाई कर रही है। तो आज मैंने आपको मीराबाई के पदावली के बारे में जानकारी दी है। अगली कक्षा में किसी और कविता के बारे में जानेंगे। धन्यवाद।